नमस्ते दोस्तों मेरा नाम है मोहिजेन और इस लेक्चर में मैं आप सभी का तहदिल से स्वागत करता हूँ, इस्तक्बाल करता हूँ अब दोस्तों आएए एक और यूज समझ लेते हैं इस हेश डिफाइन प्री प्रोसेसर डिरेक्टिव का तो दोस्तों जरा इस प्रोग्राम पर नजर डालिएगा, तो यहां अगर हम देखें तो कितने प्री प्रोसेसर डिरेक्टिव हैं दोस्तों, हेश इंक्लूट, फिर एक और ये वाला हेश इंक्लूट, फिर हेश डिफाइन, फिर एक और हेश डिफाइन, तो यहां हम देख सक हम operators को define करने के लिए भी कर सकते हैं तो यहां देखेगा दोस्तों हमने लिखा हुआ है capital letters में end और फिर logical end operator लिख दिया है फिर यहां हमने लिखा है capital letter में और और फिर यहां पर और operator हमने लिख दिया है यानि कि यह जो template है यह जो macro template है end अब यह किसको represent कर रहा है logical end operator को और यह जो macro template है और यह logical और operator की जगह पर इस program में इस्तमाल किया जा सकता है तो जरा इस program पर आप नज़र डालिएगा दोस्तों तो इस program के अंदर हमने एत character type का variable declare और initialize किया है जिसका नाम है x और sm ने initialize किया है small letter b से अब दोस्तों control इस if statement पर आएगा अब जरा इस if की condition पर नज़र डालिएगा दोस्तों तो इस if की condition पर जब आप नज़र डालेंगे तो आप आएंगे यहाँ पर एक condition लिखी हुई है x greater than or equals to 65 यहाँ लिखा हुआ है end फिर यहाँ लिखा है x less than or equals to 90 फिर यहाँ लिखा हुआ है or x greater than or equals to 97 and x less than or equals to 122 तो दोस्तों यहाँ प्रोग्राम के अंदर जहाँ कहीं भी pre-processor को नज़र आएगा end तो इस से replace कर दिया जाएगा इस operator से logical end operator से replace कर दिया जाएगा और अगर जहाँ कहीं भी pre-processor को नज़र आएगा or तो इस or को replace किया जाएगा दोस्तों इस logical or operator से यानि कि pre-processor इस source code को expand कर देगा और इस end की जगह पर replace कर दिया जाएगा logical end operator और और की जगह पर replace कर दिया जाएगा यह logical or operator तो यह वेशे ही काम करता है दोस्तों आपने हैं एन लिख दिया न तो इसका मतलब यह हो जाएगा कि यह logical end operator की तरह काम करेगा आपने यहां पर capital letter में ओ आर लिख दिया पर यह किसकी तरह काम करने वाला यह और operator की तरह ही काम करने वाला है तो इस तरह से हम operators को भी define कर सकते हैं हाँ और दोस्तों एक बात और जब आप यह program computer पर run करें तो यहां पर चहां 65 लिखा हुआ है तो 65 और इस end के बीच में एक space रखना होगी यहां पर आपको और यहां पर भी एक space आप रखें यहां एक space आप प्री प्रोसेसर डिरेक्टिव वा तो यहां पर आप देखेगा ज़रा इस प्रोग्राम के अंदर हमने लिखा है हेज डिफाइन फिर इस पेस फिर हमने टेंपलेट का नाम लिखा यहां पर कंडिशन यह एक मेक्रो टेंपलेट है और इसके बाद हमने यहां पर इसका expansion इस पर main function के अंदर आते हैं तो यहां दोस्तों सबसे पहले एक integer type के variable को हमने declaration और initialization उसका किया है तो जैसे ही यह instruction execute होगा memory में एक a नाम का variable बन जाएगा जिसकी value हो जाएगी 10 फिर control आएगा यहां if पर अब ज़रा दोस्तों इस if के अंदर इन parenthesis के बीच में देखिएगा हमन सीधा सीधा यहां पर लिख दिया है condition तो ऐसा लिखने से क्या होगा तो दोस्तों यह जो हमने लिखा है यहां पर सीधा सीधा condition तो preprocessor क्या करेगा इस condition को replace कर देगा इस expression से a greater than 0 and a less than 20 यानि कि हमने लिखा है ऐसा पर compiler के पास इसकी जगह पर क्या replace होकर जाएगा दोस्तों a greater than 0 logical end operator a less than 20 फिर इसके बात इस if के अंदर हमने यह instruction लिखा है printf और फिर else है फिर printf है फिर getch तो इस program का output क्या होगा दोस्तों तो यहां पर a की value है 10 तो control आएगा इस if के अंदर इस condition को check करेगा और यह condition कौन सी condition है यह वाली condition तो a की value अभी 10 है तो 0 से तो greater है और 20 से छोटी है यानि कि यह condition evaluate होकर आजाएगी true तो output screen पर एक message print हो जाएगा true क्योंकि यह printf execute हो जाएगा यह printf इस if के ही block में है तो यहां से output screen पर जो हमें नजर आने वाला है output वो सिर्फ इतना नजर आएगा true वहाँ पर print हो जाएगा else में तो control जाएगा नहीं तो दोस तो अब इसका क्या use हम कर सकते हैं मान लीजिए आप कोई ऐसा program बना रहे हैं जिसके अंदर एक ही condition बार बार use हो रही है same expression है same condition है जो बार बार हमें use करना है program के अंदर तो हम उसे उपर इस तरह से define कर सकते हैं अब जहां जहां भी हमें उस condition का इस्तमाल करना है तो वहां व यहां जहां भी हम वो macro template लिखेंगे वहां वहां प्री प्रोसेसर उस macro template को उस condition से replace कर देगा अब आउसाथियों एक और use देखते है है हेज डिफाइन प्री प्रोसेसर डारेक्टिव का तो यहां पर हमने इस program के अंदर लिखा है है हेज डिफाइन फिर स्पेस फिर हमने श तो इस तरह से हम पूरा statement भी यहां पर define कर सकते हैं by using this preprocessor directive तो यह काम किसे करेगा यह program काम किसे करेगा आई इस जीच को समझते हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं दोस्तों main के अंदर CLR, SCR है उसके बाद यहां सीधा सीधा लिखा हुआ है show तो हमने दोस्तों सिर्फ ल expansion के साथ जो की है यह statement printf तो यहां पर हमें तो नजर आ रहा है दोस्तों यह program कुछ इस तरह से हमें यहां दिख रहा है show और compiler के पास यह program किसे जाएगा यह show की जगह पर replace कर दिया जाएगा यह printf यानि कि इस program का output हमें क्या नजर आएगा दोस्तों तो सबसे पहले तो CLR, SC फिर उसके बाद show, अब show का मतलब, show execute होने का मतलब है यहां पर यह वाला जो printf लिखा हुआ है ना, यह printf execute हो रहा है यहां पर, क्योंकि यह show replace कर दिया जाएगा, इस printf से, output screen पर print हो जाएगा, you are welcome, तो दोस्तों इस तरह के macro expansion का क्या फायदा है, तो इसमें हम यह समझ सकत हैं कि इससे यह फायदा है हमको, कि माली जी कोई statement ऐसी है, जो आपको पूरे प्रोग्राम में, थ्रूआ अलग अलग जगे पर बार बार execute करने की जरूरत पड़ रही है, जैसे माली जी आपको कोई message है, you are welcome, अब यह you are welcome, जो message है है, आपको आपके program के execution के दोरान कहीं जग प्रिंट करना है, तो पूरा पूरा प्रिंट if, you are welcome, इस तरह से लिखने की जगे, हम सिर्फ क्या लिख देंगे, show, तो दोस्तों हम क्या करेंगे, हेश डिफाइन, pre-processor directive की मदद से, एक macro template define कर देंगे, और इसके अंदर, इसका जो macro expansion होगा, वो एक statement होगा, पूरा का पू हमें बस क्या लिख देना है, throughout the program, सिर्फ शो, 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 जहाँ जहाँ भी हम इस message को print करना चाते हैं, अब आओ साथियों, हेश, define, pre-processor, directive का एक और इस्तेमाल समझते हैं, इस छोटे से example के जरिए, तो यहाँ दोस्तों हम देखने जा रहे हैं, macros with argument, तो यहाँ देख सकते हैं, सबसे पहले हमने लिखा है, hash define, फिर space, और यहाँ हमने एक macro का template लिख रखा है, area, और parenthesis के अंदर x, तो यह argument हैं दोस्तों यहाँ पर, फिर इसके बाद space है, और फिर आप देख सकते हैं, यह है इस macro का expansion, 3.14 into x into x, तो इस expansion को देखकर आपको समझ में आ रहा होगा, कि यह circle के area का ही formula है, अगर circle की radius x है, तो उस circle का area होगा 3.14 into x into x, तो यहाँ पर यह जो macro with argument है, यह हमें circle का area calculate करने में मदद करने वाला है, अब दोस्तों, यह हमारा पूरा का पूरा पूरा program है, अब सबसे पहले तो यह program हवाले कर दिया जाएगा, pre-processor के, फिर pre-processor क्या करे तो pre-processor देखेगा कि यहाँ पर कौन-कौन से macro template है, तो यहाँ एक macro template हमने लिखा हुआ है area x, तो दोस्तों pre-processor क्या करेगा, कि जहाँ जहाँ भी हमारे program में यह वाला macro template मुझूद है, उसे replace कर दिया जाएगा, उसके corresponding macro expansion के साथ, तो ज़रा देखते हैं, इस program के अंदर हम आप नज़र डालते हैं, तो यहाँ दोस्तों सबसे पहले आप देख सकते है, float type के दो variables हमने declare और define किये है, r1 और r2 नाम के, इन्हें initialize कर दिया है, 1.5 पर 2.5 से, तो यह दो circles की radius को represent कर रहे हैं, एक circle के radius से r1 और दूसरे circle के radius से r2, फिर CLR से अब फिर printf पर ज़रा दोस् लिखा है, area r1, तो preprocessor क्या करेगा, दोस्तों preprocessor इस area r1 को पहचान जाएगा, यह एक macro template है यहाँ पर, अब वो इस area r1 को replace करेगा, इसके corresponding macro expansion से, तो यहाँ पर as a argument एक value pass करी गई है, r1, तो यहाँ area r1 को replace कर दिया जाएगा, 3.14 into, अब दोस्तों x से replace नहीं हुगा, x की जगे किस ने ले ली है, r1 ने, तो यह r1 इस x की जगे ले लेगा यहाँ पर, तो दोस्तों preprocessor इस area r1 को replace कर देगा, 3.14 into r1 into r1, उसी तरह से preprocessor इस printf में भी देखेगा, कि यहाँ पर भी एक macro template लिखा हुआ है, area r2, तो इससे भी replace कर देगा हुग, इसके expansion के साथ, त 3.14 into r1 into r1, area r2 replace हो जाएगा, 3.14 into r2 into r2 के साथ, तो यह बन जाएगा expanded source code, और फिर यह expanded source code हवाले कर दिया जाएगा compiler के, आगे की कहाँ ही तो आप समझ ही गए होंगे, यहाँ से area of circle 1 की value print हो जाएगी, यहाँ से area of circle 2 की value print हो जाएगी, तो दोस्तों जब इस program को आप execute करे जाएगे, तो आपके सामने कुछ इस तरह का output आजाएगा, area of circle 1 is 7.065 00, area of circle 2 is 90.625 00, अग दोस्तों माल लीजिए, अगर macro expansion के अंदर हमें multiple lines को शामिल करना है, multiple statements को शामिल करना है, तो किस तरह से हम कर सकते हैं, तो इस example के जरिए हम hash define preprocessor directive का एक और इस्तेमाल हम देखते हैं, तो यहाँ पर हमने लिखा है hash define, फिर space, यहाँ हमने एक macro template का नाम लिखा है, जिसको हमने लिखा है loop, तो यह एक macro template है दोस्तों, फिर इसके बाद space, अब दोस्तों यहाँ से लेकर यहाँ तक, यह पूरा का पूरा macro expansion है, अब इसके पहले भी हमने macro expansions देखे थे, macro template और इसके corresponding, जो macro expansions होते थे, वो हमने लिखे थे, यहाँ पर प्रोग्राम में, पर उनमें सिर्फ एक ही line थे दोस्तों, यहाँ पर आप देखिए, यह जो macro expansion है ना, इसके अंदर multiple lines है, इसके अंदर एक, फिर दो, तीन, चार, चार अलग-अलग lines में यह macro expansion जा रहा है पुरा, तो क्या multiple lines में भी हम macro expansions define कर सकते हैं क्या, तो हाँ कर सकते हैं, पर उसके लिए हमें एक छोटी सी बात को ध्यान रखना पड़ता है, अब दोस्तों, यहाँ पर यह जो macro template है loop, तो इसके corresponding, जो macro expansion है, उसके अंदर हम एक loop को यहाँ चलाना चाते हैं, तो आप देख सकते हैं, दोस्तों, हमने यहाँ लिखा पहले है four, फिर in parenthesis के बीच में हमने लिखा है counter variable और उससे जोड़ी हुई condition, अब इसके बाद, यहाँ यह पहली line होगी दोस्तों, अब इस पहली line के बाद, अब आप चाहते हैं कि और line को include करना, आप चाहते हैं कि अभी macro का जो expansion है, उसके अ इसके नीचे और lines बाकी है, तो यहाँ हमने slash लगाया, फिर उसके बाद नीचे आए, नीचे आए तो दूसरी line में हमने curly bracket को open कर दिया, फिर हमने यहाँ पर back slash लगा दिया, इसका मतलब यह हो जाएगा कि अभी इस macro expansion में और lines हम शामिल कर सकते हैं, फिर इसके बाद हमने य यहाँ closing कर लिए bracket लगा दिया, तो दोस्तों यहाँ हम back slash नहीं लगा रहे हैं, इसका मतलब यह हो जाएगा कि अब इसके बाद इस macro expansion में और lines नहीं है, यहाँ पर आकर यह macro expansion पूरा हो गया है, पूरी तरह से define हो चुका है, अब दोस्तों main function के अंदर हम आते हैं, तो macro template है, तो preprocessor क्या करेगा, कि यहाँ इस program के अंदर देखेगा कि कहा macro template है, तो यहाँ macro template है loop, तो दोस्तों preprocessor हमारे इस source code में क्या करेगा, कि यह जो loop नाम का macro template है, इसको replace कर देगा इस code के साथ, इसके macro expansion के साथ, जो की है एक for loop, पूरा का पूरा, साथियों इस program के execute होने पर हमें क्या output नजर आने वाला है, तो दोस्तों सबसे पहले CLRHCR execute होगा, जो output screen को clear करेगा, फिर इसके बाद, यहाँ जैसे ही control, इस जगें आएगा, तो यहाँ यह पूरा का पूरा, यह जो loop, macro template है, यह तो replace हो चुगा है, इस पूरे के पूरे setup line से, तो यहाँ यह पूर पूरा का पूरा 4 loop execute हो जाएगा, जो कि 1 से लेकर 10 तक चल रहा है, और 1 से लेकर 10 तक हर एक integer को print कर रहा है, तो output screen पर print हो जाएगा, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 से लेकर 10 तक integers, फिर gate CH और program हमारा मुकमल हुआ, तो ठीके दोस्तों, इस lecture को हम यहीं पर end करते हैं, होती है मुलाकात, आप सभी से अगले lecture में, आपका तहे दिल से शुक्रिया, जैहिन, वंदे मातर में साथि,